नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी के लिए आज अपने चेहरे की रंगत को निखारने के लिए, यानी कि आपके चेहरे की खूबसूरती को बढ़ाने के लिए कुछ एक औषधियाँ लेकर के आए हैं दोस्तों, जिनके सहारे आप अपनी खूबसूरती में चार चांद लगा सकते हैं दोस्तों। जिसके लिए आपको मुख्य रूप से जिन औषधियों की ज़रूरत पड़ेगी वो हम पहले आपको बता दें दोस्तों। एलोवेरा जेल लेनी है आपको आपको उसके बाद नींबू लाना है, बेकिंग सोडा लाना है। अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है, सबसे पहले आपको दोस्तों एलोवेरा जेल को अपनी स्किन पर लगा देना है। फेस गोरा करना है फेस पे, अगर हाथ पैर जहाँ भी आपके चाहते हैं कि स्किन गोरी हो वहाँ पर पहले एलोवेरा जेल को अच्छे से मिक्स कर लें दोस्तों पूरे शरीर पर। इसके बाद आप क्या करें कि नींबू पर, नींबू को पहले काट लें, आधा काट लें और उस पर बेकिंग सोडा डाल लें। अब इसे अच्छे से जो आपने एलोवेरा जेल लगाया था उसे 10 मिनट सूखने दिया आपने। जब वो सूख गया तब उस पर रब करके ये नींबू लगाएं आप, जिस पर कि बेकिंग सोडा लगा हुआ है। लेकिन इसके साथ आपको मुख्य बातों का जो ध्यान रखना है दोस्तों, प्रिकॉशन रखनी है, वो ये है कि अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है दोस्तों तो आप ऐसे ना लगाएं, डायरेक्ट अप्लाई ना करें। पहले आप हाथों की स्किन पे या फिर कहीं भी आप मान लीजिए पैरों की स्किन पे एक बार टेस्ट कर लीजिए, पहले थोड़ा लगा करके, यानी कि थोड़ी सी स्किन पे लगा करके देख लीजिए कि कहीं आपको रिएक्शन नहीं कर रहा है ना, कोई लॉस तो नहीं कर रहा है ना। इसके बाद जब वो सही रहे तो अगले दिन से आप कंटिन्यू कर सकते हैं। आपको हर रोज़ नहीं लगाना होगा ये, हर दूसरे दिन आप लगा सकते हैं, यानी कि सप्ताह में चार दिन लगाते हैं आप, आपके लिए बहुत ही सुरक्षित होगा दोस्तों और अच्छा होगा। अब क्या करना है आपको, एलोवेरा जेल से अच्छे से मर्ज कर लेना है आपको, यानी कि अच्छे से रब करना है स्किन को। हाँ, किसी की स्किन सेंसिटिव हो थोड़ी तो उसमें आप शहद भी मिक्स कर सकते हैं। शहद उस पर डाल लीजिए, जैसे आपने नींबू पर डाला बेकिंग सोडा, ठीक वैसे ही उस पर दो चार बूंदे शहद के डाल लीजिए। इसके बाद आप रब कीजिए। अच्छे से रब करने के बाद आप थोड़ी देर बाद इसे धो लीजिए। आप ऐसा अगर सप्ताह में चार दिन करते हैं दोस्तों तो आपको खुद ब खुद आपकी स्किन में खूबसूरती दिखाई देने लगेगी दोस्तों। इसके बाद लेकिन आपको एक काम करना है, जब इसे धो लें आप तो इसमें आप धोने के बाद मॉइस्चराइज़र लगाएं ताकि स्किन आपकी हेल्दी बनी रहे।
नींबू में बहुत ज़्यादा एसिड की मात्रा होती है, जिसकी वजह से वो गंदगी को साफ़ करता है स्किन से दोस्तों। इसके साथ साथ आप बेकिंग सोडा भी इसी काम में आता है। एलोवेरा जेल स्किन को खूबसूरत बनाती है, उसमें नमी प्रदान करती है दोस्तों। जो स्किन नम हो जाती है तो बेकिंग सोडा और नींबू उसको स्किन से गंदगी को हटाते हैं। इसके बाद आप मॉइस्चराइज़र लगाते हैं तो स्किन सॉफ्ट बनी रहती है, उसकी कोमलता बनी रहती है और रंगत निखर जाती है दोस्तों, आपकी स्किन गोरी हो जाती है। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए स्किन को गोरा करने के लिए औषधि लाए थे। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।